लॉ मेकर कार्यक्रम में आपका स्वागत है और कार्यक्रम की इस कड़ी में मेरे साथ हैं मध्य प्रदेश के शहर इंदौर से सांसद शंकर लालवानी। इंदौर शहर देश के सबसे स्वच्छ शहरों में जाना जाता है और प्रधानमंत्री मोदी के स्वच्छ भारत अभियान का अगर हम कहें ब्रांड एम्बेसडर पूरे देश में कोई है तो वो इंदौर ही है और उस इंदौर का प्रतिनिधित्व लोकसभा में करते हैं शंकर लालवानी जी। शंकर लालवानी जी, आपका सफ़र स्थानीय निकाय से लोकसभा तक रहा है, किस तरह का ये सफ़र रहा है आपका?
देखिए, ये बात सही है कि बहुत छोटी इकाई से हमारा सफ़र शुरू हुआ। उस समय तो विपक्ष में पार्षद थे और क्षेत्र की समस्याओं को उठाने के लिए परिषद में अपनी बात रखते थे। पर एक मौका फिर से आया है कि लगातार दस साल तक नगर निगम में सत्ता में रहे और एक पाँच साल तो सभापति भी रहे, लोक यानी कह सकते हैं परिषद के अध्यक्ष। और उस समय स्थानीय समस्या हो और वो एक जो नगर निगम रहता है वो स्थानीय समस्याओं को लेके एक अपना रहता है, मूलभूत जो कहते हैं हम शहर की समस्या हो, क्षेत्र की समस्या हो, उसको लेके काम होता है। लेकिन ये जो लोकसभा का जो मंदिर है, सबसे बड़ा प्रजातंत्र का मंदिर है, इसमें एक बड़ा कैनवास है। हमारा सोच जो शहर का था अब यहाँ देश का हो गया है। देश में किस प्रकार की विविधता है और किस प्रकार की संस्कृति है, किस प्रकार का खान पान है, रहन सहन है, वार त्यौहार है, सब बहुत ही बड़ा स्तर पर हमको देखने को मिलता है। तो एक अच्छा अनुभव है कि किस प्रकार देश में कानून बनते हैं, वो कानून के मंदिर में आज हम यहाँ पर हैं।
तो आप स्थानीय स्तर पर आपने दशकों इंदौर शहर के स्थानीय निकाय में काम किया, सभापति के तौर पर काम किया आपने, वहाँ आम जनता के क्या सरोकार हैं या आपने ग्राउंड पे जाके जाना। अब आप लोकसभा में आए हैं और यहाँ पर आप लोग विधेयकों के ज़रिए देश के कानून को बनाने का काम करते हैं जिसका सीधा सरोकार हमसे, देश की करोड़ों जनता से होता है, तो किस तरह का वो अनुभव आपको काम आता है?
देखिए, बात सही है कि हमारी जो छोटी इकाई में जो अनुभव है उसका काम लाभ हमें यहाँ मिलता है, क्योंकि ग्राउंड लेवल पे हमने देखा कि लोगों के क्या समस्या है, क्या सुझाव हैं, किस प्रकार हम लोगों की बेहतर के लिए काम कर सकते हैं। तो वहाँ स्थानीय स्तर पे तो जो मूलभूत समस्या है वो समस्या है या उसका हल क्या हो, उसकी नीति क्या हो, बनाता है। यहाँ पर बड़े कैनवास पे कानून बनाने की बात होती है तो उसमें उन बातों का ज़रूर ध्यान में हम ध्यान में रहता है, क्योंकि हम नीचे से आए हैं और नीचे ये किस प्रकार के लोगों की डिमांड है या किस प्रकार का उसका बेहतर हो सकता है, उसको लेके जब यहाँ कानून बनते हैं तो निश्चित तौर पे हम समय समय पर सुझाव देते हैं, चाहे हमारी कमेटियाँ हों, चाहे पार्लियामेंट में जब बोलने का मौका आता हो, बजट हो, अलग अलग स्तर में मंत्रियों से मिलते हैं तो ज़रूर उनकी बात यहाँ पर रखते हैं। और मुझे लगता है कि यहाँ पर यहीं से पूरे देश में जो कानून बनते हैं वो लोगों की बेहतरी के लिए बनते हैं, तो वो जो हमारा अनुभव है वो यहाँ काम आता है।
देश की जनता जानना चाहती है, जब भी वो Sansad TV के माध्यम से लोकसभा की कार्रवाई को देखती है और महत्वपूर्ण विधेयकों पर जब चर्चाएं देखते हैं और आप लोगों को उसमें पार्टिसिपेट करते हुए देखते हैं, तो उनके मन में रहता है कि उनके लिए कानून बनता है, तो आप लोग तैयारी किस तरह से करते हैं, ये जरा जनता को बताएं कि किस तरह से एक अच्छी तैयारी करके ही आप लोग सदन में जाते हैं।
देखिए, हमको लगता होगा सदन में कुछ समय के लिए हम अपनी बात को रखते हैं, लेकिन उसके पीछे हमारी बहुत सारी तैयारी रहती है। जब भी हमको कुछ बात रखना रहती है या बोलना रहती है तो उसके पीछे पूरी हमारी स्टडी रहती है कि किस प्रकार की स्थितियां हैं, क्या होना चाहिए, क्या लोगों की डिमांड है, किस प्रकार हम लोगों का बेहतर कर सकते हैं, उसको लेके ग्राउंड लेवल पे जो बातें आती है उसको हम यहाँ पर रखते हैं। तो ऐसा नहीं सीधे कि हम अपनी बात रखते हैं, हम वो रखते हैं जो जनता चाहती है, जनता की बेहतरी के लिए होता है, और सरकार भी वही करती है जो क्या बेहतर कर सकते हैं। तो एक स्टडी रहती है, अलग-अलग डाटा रहते हैं, लाइब्रेरी में जाना पड़ता है, रेफरेंस देना पड़ता है, विशेषज्ञों से बात करते हैं। कभी भी हम बात रखते हैं तो हम हमारे विशेषज्ञ जो जानकार लोग हैं उनसे बात करते हैं कि और क्या बेहतर हो सकता है, किस प्रकार से हम और अच्छा काम कर सकते हैं। तो हो सकता है कि पार्लियामेंट में हम कुछ मिनट के लिए बोल रहे हो, लेकिन उसके पीछे कई दिनों की मेहनत रहती है।
बिल्कुल, तो माननीय सांसद जी ने बताया कि जो आ, जब भी विधेयक पे या बजटीय प्रक्रियाओं पे ये लोग सदन के अंदर बोलते हैं तो शायद वहाँ पे 15 मिनट या आधा घंटा 5 मिनट बोलते होंगे, लेकिन उसके पीछे की तैयारियां कई दिनों से चल रही होती हैं और तब जाके वो सार्थक चर्चा सदन के अंदर होता है और एक अच्छा कानून हमें देखने को मिलता है। सांसद महोदय, हमने देखा है संसद 70, 80, 90 दिन चलता है, लेकिन आप लोग संसदीय समितियों के मार्फत से पूरे 365 दिन काम करते हैं। अब भी हम देख रहे हैं आप लोग की जो रिपोर्ट्स हैं वो सदन में रोज़ाना पेश हो रही हैं। आप संसद की एक महत्वपूर्ण कमेटी के सदस्य हैं, तो किस तरह से संसदीय समिति में आप लोग काम करते हैं?
देखिए, इस, जिस कमेटी में मैं हूँ शहरी विकास मंत्रालय की, और लगातार 15 साल नगर निगम में काम करने के बाद और Indore डेवलपमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन में काम करते हुए जो अनुभव आता है वो मूलभूत बातें, और जो संसदीय हमारी कमेटी रहती है उसमें जो समय समय पर जो मीटिंग रहती है उसमें हम इनपुट बराबर देते हैं, और यही इनपुट आगे जाके बजट में जो प्रावधान आते हैं, डिमांड और ग्रांट की बात करें या जो हमारी रिपोर्ट रहती है उस रिपोर्ट में हम प्रस्तुत करते हैं। तो जो ग्राउंड लेवल की रिपोर्ट है, हम फील्ड में भी जाते हैं, और यही नहीं कि फील्ड में हम अपने क्षेत्रों में जाते हैं, हम उन क्षेत्रों में भी जाते हैं जहाँ नॉर्थ ईस्ट हुआ। हम पिछली बार नॉर्थ ईस्ट में गए थे, यही नहीं हमने जम्मू कश्मीर में भी देखा, लेह लद्दाख भी जाके देखा कि किस प्रकार ग्राउंड ग्राउंड लेवल पे हमारी शहरी विकास मंत्रालय का काम हो रहा है। मुझे बताते हुए खुशी है कि जो हम यहाँ तय करते हैं, कानून बनाते हैं, वो नीचे तक जाते हैं और लोगों के कई ऐसे उदाहरण हैं, मेरे पास वीडियो भी हैं, जब मैं लोगों से मिलता हूँ, उनसे बात करता हूँ कि यहाँ केंद्र सरकार ने इस प्रकार की योजना लागू की, आपको उसका लाभ है, और वो बोलते हैं हमें इस प्रकार का लाभ मिला। जल जीवन मिशन है, घरों में हमने देखा कि किस प्रकार पहाड़ी क्षेत्र में जहाँ कभी नल नहीं देखा था लोगों ने, वहाँ नल पहुँचा, जल पहुँचा, सड़कें पहुँची, प्रधानमंत्री आवास पहुँचा। तो ये सब योजनाएं जो ग्राउंड लेवल पर रहती है उसकी जो बेहतरी के लिए और क्या हम कर सकते हैं उसको लेके भी हम अपनी प्रस्तुत रिपोर्ट में प्रस्तुत देते हैं, क्या और बेहतर हो सकता है वो भी हम रिपोर्ट में देते हैं।
आपने बताया आप शहरी विकास से जुड़ी हुई संसदीय समिति के सदस्य हैं। हमने देखा है प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत शहरी इलाकों में सभी गरीब लोगों को अपना आवास मिले, कोई भी व्यक्ति बगैर आवास के ना रहे और वो आवास ना केवल मकान हो बल्कि उसमें सभी सुविधाएं भी युक्त हो, पानी पीने योग्य हो और तमाम चीज़ें हों। तो आप संसदीय समिति के ज़रिए हम देखते हैं आप लोग स्टडी टूर पे जाते हैं, मुद्दों की पड़ताल के लिए ग्राउंड पे जाते हैं, तो वहाँ आप लोग किस तरह से मुद्दों की पड़ताल करते हैं और आप जब रिपोर्ट पेश करते हैं आप लोग तो किस तरह से सरकार का आपकी सिफारिशों पर नज़रिया रहता है?
देखिए, जो हम सिफारिश करते हैं लगभग अधिकांश सिफारिश सरकार स्वीकार करती है और हम वो सिफारिश करते हैं जो वास्तव में लोगों की आवश्यकता में होती है। हमने देखा कि शहरी विकास मंत्रालय की उदाहरण की बात करें तो जो प्रधानमंत्री जी का सपना है सबके लिए घर हो, वो जो ग्राउंड लेवल पे देखते हैं तो जिस प्रकार के आ, हम पूछते हैं कोई समस्या तो नहीं है। एक समय था जब ऊपर से एक रुपया भेजा करता था तो पंद्रह पैसे पहुँचते थे, इस बार तो वो बोलते हैं कि हम जो पूरा पैसा आता है वो हमारे बेनिफिशियल को मिलता है। तो ये एक सुखद अनुभव रहता है और हम चाहते हैं और क्या बेहतर हो सकता है, जो सुझाव देते हैं कि ये आवश्यकता है वो भी हम उसमें हमारी रिपोर्ट में डालते हैं। तो एक पारदर्शी ये सिस्टम है कि जो मूलभूत ग्राउंड लेवल की जो बात है वो लोकसभा के इतने बड़े मंदिर में पहुंचती है जनता की आवाज़। तो ये वही है कि जो जनता चाहती है वो सरकार करती है।
बिल्कुल, तो जिस तरह से सांसद जी ने बताया कि संसदीय समितियों में जब संसद सत्र में जब ये होते हैं तो विधायी कामकाज और अन्य मंचों पर तो अपनी जनता की आवाज़ को उठाते ही हैं और संसदीय समिति के मार्फत ये संसद सत्र के अलावा के दिनों में भी मुद्दों की पड़ताल करते हैं और उनकी रिपोर्ट संसद में पेश होती है, जिसकी जिस सरकार संज्ञान लेती है और कई बार इनकी सिफारिशों को कानून में भी शामिल किया जाता है। शंकर लालवानी जी, आप संस्कृति मंत्रालय की कंसल्टेटिव कमेटी में भी हैं और इंदौर शहर अपनी कला कल्चर के लिए भी जाना जाता है, तो किस तरह से आप मंत्रालय की उस समिति में रहकर संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए आप लोग काम कर रहे हैं?
देखिए, हमारे देश की विविध संस्कृतियाँ हैं और बहुत ही वर्सेटाइल है। हम देखते हैं देश के हर कोने में अलग अलग संस्कृतियाँ हैं, लेकिन ये हमारा देश ऐसा है कि विविधता में भी एकता है और बहुत सारी संस्कृति होने किस प्रकार हम उसको आगे बढ़ाएं। और ये जो पिछला जो वर्ष गया है, जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने आज़ादी का अमृत महोत्सव के रूप में कहा, इस अमृत महोत्सव में संस्कृति विभाग में बहुत सारे कार्यक्रम हुए हैं। मुझे लगता है कि ये देश के इतिहास में एक स्वर्णिम अक्षरों में लिखा जाने वाला अध्याय है जो संस्कृति विभाग के माध्यम से आज़ादी का अमृत महोत्सव मना। हमने देखा कि किस प्रकार घर घर झंडा देखा, हमने किस प्रकार आज़ादी का अमृत महोत्सव में हम उन बांकुरों को जिनको हम आ, आ, कुछ ही ये इतिहास में पढ़ते थे, कुछ ही लोगों के बारे में पढ़ते थे जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए अपनी आहुति दी, लेकिन ऐसे हजारों लोग और भी हैं जिन्होंने आहुति दी।
अनसंग हीरो,
अनसंग हीरो जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने आह्वान किया था और उसमें हमने अपने अपने क्षेत्रों में जाके देखा। तो इसमें संस्कृति विभाग में इतना बड़ा आयाम काम हुआ है कि हम ये कह सकते हैं कि एक नई दिशा मिली है। पहले संस्कृति में ये था कि कुछ कार्यक्रम होते थे, लेकिन अब देश की विविधताओं को पूरे एक समेटा गया है और ये आज़ादी का अमृत महोत्सव इसमें बहुत महत्वपूर्ण योगदान है।
बिल्कुल। आ, सांसद महोदय की अगर मैं उपस्थिति की बात करूं लोकसभा में तो आपकी उपस्थिति पिचानवे फीसदी से ज़्यादा रही है। वो तब जब कोविड काल का भी हमने एक गंभीर और वैश्विक बीमारी का दौर यहाँ पर देखा था, उसके बावजूद शंकर लालवानी जी लोकसभा में कार्रवाई में हमेशा उपस्थित रहे। ये एक सराहनीय कदम रहा। आ, शंकर जी, आप संसद के एकदम कर्मठ सक्रिय राजनेताओं में से एक हैं जो सदन में हमेशा मौजूद रहते हैं और अपने संसदीय क्षेत्र की जनता की आवाज़ को आप अलग-अलग मंचों पे, चाहे प्रश्नकाल हो, शून्यकाल हो, तीन सौ सतहत्तर के तहत हो या विधायी कामकाज के तहत उठाते हैं। कितना एक सांसद के तौर पे मैं जानना चाहूँगा प्रश्नकाल और शून्यकाल महत्वपूर्ण होता है?
देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण होता है खास करके सांसदों के लिए। और प्रश्नकाल और शून्यकाल में हम अपने क्षेत्र की समस्याओं को लेकर या अपने क्षेत्र के सुझाव को लेकर, और यही नहीं, अगर हमको लगता है कि कोई ऐसी नीति बननी चाहिए उस और उस नीति को लेकर हम अपनी बात रखते हैं, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। दोनों प्रश्नकाल हो, 377 हो, शून्य जीरो आवर्स हो, ये तीनों बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें हम अपनी बात रखते हैं और ये वो बातें हैं जो हमारे लिए और क्षेत्र के लिए और अन्य विशेषकर उन क्षेत्रों के लिए जो हमारी मांग करते हैं कि ये बेहतर हो सकता है, वो रखने का अच्छा माध्यम है।
आप पहली बार लोकसभा में, सत्रहवीं लोकसभा में चुनकर आए और हम देखते हैं कि लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने सत्रहवीं लोकसभा में जो पहली बार चुनकर सांसद आए उनको बोलने के लिए ज़्यादा प्रोत्साहित किया, उनकी सक्रियता सदन के अंदर ज़्यादा रहे, इसको लेकर वो हमेशा से सदन में भी बोलते हैं और सदन के बाहर भी बोलते हैं। तो किस तरह आप लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के इस प्रयास को पाते हैं?
देखिए, ये बात सही है, मैं ही नहीं, हमारे जितने भी नए सांसद हैं और हम ये पुराने सांसदों से सुनते आए हैं। पुराने सांसदों ने यहाँ तक बोला कि उनके जो चार चार बार के सांसद हैं, पांच बार के सांसद हैं, उन्होंने बोला हम अपने चार पाँच साल के सांसद के इतिहास में हम इतना नहीं बोल पाए जितना आप नए लोग इस बार बोल रहे हैं। तो ये हम नए लोगों के लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है कि हमको मौका मिला और हमेशा माननीय लोकसभा अध्यक्ष जी हमको आगे बढ़ाते हैं और ये भी कहते हैं कि आप बिना देखे पढ़िए, आप तैयार होइए, क्योंकि आप देश के भविष्य के करता धरता हैं, तो आप तैयारी करके आइए। तो एक जिस प्रकार एक पालक बच्चों को तैयार करता है, पेरेंट्स बच्चों को तैयार करता है, उस प्रकार नए सांसदों को माननीय अध्यक्ष जी हमेशा हर पार्टी के राजनीति से ऊपर उठकर वो हर पार्टी के लिए ये सोचते हैं। ये बहुत ही, यही नहीं, हम मैं देखता हूँ कि हमारी जो महिला नई सांसद बनी है उनको भी पूरा भरपूर मौका दिया जाता है। तो हर, चाहे वो किसी भी क्षेत्र से आए हों, कुछ भी थो, थोड़ा ही बोलें, वो कभी-कभी तो ऐसा भी हुआ है कि जिनको बोलने में थोड़ा संकोच होता है उनको भी उठा के प्रोत्साहन देते, नहीं आप बोलिए, हम आपके साथ हैं।
बिल्कुल। तो आखिरी सवाल के तौर पर मैं सांसद महोदय आपसे जानना चाहूँगा, देश और जनता आप लोगों को बड़ी उम्मीदों से देखती है और संसद की कार्रवाई को संसद टीवी के माध्यम से वो देखते हैं। आप लोगों का योगदान कानून बनाने में, उनके लिए नीतियाँ बनाने में काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। आप किस तरह महत्वपूर्ण पाते हैं कि संसद के जो सत्रों के दिन हैं वो बढ़ने चाहिए?
देखिए, ये बात सही है कि संसद कानून बनाने का बहुत बड़ा मंदिर है और इस मंदिर के बारे में देश और बेहतर आगे कैसे जा सकता है, तो निश्चित तौर पे अगर ज़्यादा समय मिलेगा तो और बेहतर से हम कर सकते हैं। इसके लिए सरकार और लोकसभा अध्यक्ष जी विचार करेंगे। मेरा तो मानना है कि और समय मिलेगा तो हम और ज़्यादा बातें रख सकते हैं।
बिल्कुल। तो लॉ मेकर कार्यक्रम में आज हमारे साथ थे इंदौर शहर से सांसद शंकर लालवानी। सर, आपका कार्यक्रम में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मुलाकात होगी किसी दूसरे सांसद के साथ जो बताएंगे किस तरह कानून बनाने में उनका योगदान होता है और संसद में किस तरह उनकी भूमिका होती है। नमस्कार।